Hello students, welcome to Magnet Brains. This is Anamika Singh. कैसे हैं आप सभी? सो आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और आज मैं स्टार्ट करने जा रही हूँ हमारा जो सेकंड चैप्टर है जिसका नाम है अम्ल क्षारक एवं लवण। इस चैप्टर में आज हम mcqs डिस्कस करेंगे, very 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 important. So भाई चैप्टर पूरा हो चुका है और अब बात आती है कि मैम अगर हमसे पेपर में इसके mcqs आ जाते हैं या आप हमें जब प्रैक्टिस करवाएंगे और उसमें mcqs आएंगे तो हमें बताइए कि इनके आंसर्स कैसे देने हैं। तो हो जाइए तैयार, आज के इस पूरे सेशन में आपको आने वाला है बहुत ज़्यादा मज़ा, क्योंकि हम काफ़ी सारे mcqs अलग-अलग प्रकार से डिस्कस करेंगे। सो स्टार्ट करने के पहले क्यों ना हम थोड़ा सा पहले अपने चैनल के बारे में जान लेते हैं। सो बहुत ध्यान से सुनिएगा, क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ में बेटा यदि आप किसी भी क्लास में हैं so Magnet Brains Hindi medium channel पर आप अपने सब्जेक्ट की क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। किसी भी क्लास को देखने के लिए आपको कोई कोर्स बिल्कुल भी परचेज नहीं करना है और ना ही किसी तरीके की कोई पेमेंट करना है, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है क्वालिटी एजुकेशन। इसी के साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ भाई कि हम पांच स्टेट बोर्ड कवर कराते हैं बेटा, UP board, bihar board, mp board, Rajasthan board और दिल्ली बोर्ड। साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ हमारे चैनल पर जितनी भी क्लासेस होती हैं ना वो सब होती हैं अरेंज फॉर्मेट में। इसी के साथ साथ हम जो भी क्लासेस आपको लेते हैं, पढ़ाते हैं, जैसे आज मैं आपको ये mcqs पढ़ा रही हूँ, इन सब के नोट्स कहाँ पर मिलेंगे? सो बहुत ध्यान से सुनिएगा, जितना भी बेटा मैं आपको पढ़ा रही हूँ, जितना भी इन सब के नोट्स की जो लिंक है वो आपको नीचे मिलेगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। सो ई नोट्स और ई बुक यदि आप डाउनलोड करना चाहते हैं हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से उसे डाउनलोड कर सकते हैं। सो चलिए फटाफट से आगे बढ़ते हैं अब हम, और मैंने आपको पूरी कहानी एक्सप्लेन कर दी है, सब कुछ समझा दिया है, ठीक है। चलिए, सो ये रहा फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने। अब बात ऐसी है भाई कि मैं आपको जितना भी पहले तो क्वेश्चंस करवाऊंगी, जितने भी mcqs होंगे ना बेटा, बहुत ध्यान से सुन लीजिए, ये सारे के सारे mcqs हम, मैं जैसे पहले क्वेश्चन रीड करूंगी, आपको वीडियो को पॉज करना है, एक ब्लैंक पेपर लेना है और फिर वहां पे उसका आंसर नोट डाउन कर लेना है। क्या बोला है मैंने आपको कि एक ब्लैंक पेपर लेके वहां पे इसे नोट डाउन कर लेना है। समझ पाए कि नहीं? फिर जब मैं आंसर बता दूं मैच करना उससे, और अगर वो क्वेश्चन का आंसर सही होगा, आपको लग रहा है कि फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर आपने ए बी सी डी क ख ग घ कुछ भी दिया हो वो सही है, तो भैया सही कर लेना और अपने आप को एक नंबर दे देना, और अगर वो गलत है तो भैया उसको वहीं पर क्रॉस कर देना। ऐसा हमें करना है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस प्यारी सी क्लास को। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, फटाफट से रीड करो और आंसर दो। क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से कि एसिटिक अम्ल एक दुर्बल अम्ल है क्यों? फर्स्ट ऑफ ऑल एक एसिड की ही बात चल रही है भाई, फर्स्ट ऑफ ऑल बात चल रही है किसकी, एक एसिड की ही बात चल रही है और वेरी इंपॉर्टेंट बेटा उस एसिड का नाम है एसिटिक एसिड। एसिटिक एसिड क्या बोल रहे हैं, पहले तो हमें यहाँ पर ये बोला है कि ये एक वीक एसिड है। ये क्या है, एक वीक एसिड है क्योंकि, अच्छा एक बात बताओ, एसिटिक एसिड एक वीक एसिड है लेकिन क्यों? क्योंकि इसमें पानी की अधिक मात्रा होती है क्या, या फिर इसमें आयनन की मात्रा कम होती है, या फिर ये एक कार्बनिक अम्ल है, या फिर यह है बेटा एक अकार्बनिक अम्ल है, यानी कि अकार्बनिक एसिड है। बोलो जल्दी से क्या लगता है क्या आंसर होगा। सो भैया आंसर सुनने के पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ, एक चीज तो कंफर्म हो गई है कि यस एसिटिक एसिड एक वीक एसिड होता है, दुर्बल अम्ल होता है। मैम acids वीक भी होते हैं, इसका मतलब स्ट्रांग भी होते होंगे। जी हाँ बिल्कुल है, मैंने कब बोला नहीं होते हैं। सो बात कुछ इस प्रकार से है बेटा कि अगर मैं आपसे बात करूं, हमने पढ़ा है कि जो पीएच है भाई वो 0 से 14 के बीच होता है, हाँ या ना? हमने पढ़ा है कि जो पीएच होता है वो 0 से 14 के बीच होता है। और मैंने आपको ये भी बताया था कि इनके बीच की अगर बात आएगी कि भैया कोई पदार्थ अगर 0 से 7 के बीच उसका पीएच है, यानी कि बेटा वो किस प्रकृति का होगा, सो वो होता है अम्लीय प्रकृति का। समझ पाए? और वही कुछ पदार्थ जिनका पीएच 7 से 14 के बीच में है ना बेटा, वो क्षारीय प्रकृति के होंगे। समझे कि नहीं समझे? सो, हमने जान लिया कि 0 से 7 के बीच अम्लीय प्रकृति हो जाएगी और 7 से 14 के बीच क्षारीय प्रकृति होती है। मैंने आपको ये कॉन्सेप्ट भी बताया था कि जैसे जैसे पीएच घटेगा, अभी मैं आपको फर्स्ट लाइन एक्सप्लेन कर रही हूँ कि भाई एसिड जो है वो दुर्बल भी होते हैं, जैसे एसिटिक एसिड क्या है, एक वीक एसिड है। सो इस दुर्बल अम्ल की कहानी क्या है, हमने जाना कि भैया जैसे जैसे अम्ल का जो पीएच है वो घटता जाएगा, उसका एसिड का लेवल बढ़ता जाएगा, यानी अम्लीयता बढ़ती जाएगी। उसी प्रकार से जैसे जैसे पीएच बढ़ता जाएगा क्षारीयता बढ़ती जाती है। यानी कि अगर किसी का पीएच 7 के पास होगा, है ना, इनके पास वाले जितने भी पीएच होंगे वो सब अम्लीयता में कैसे होंगे, बहुत कम होंगे। अम्लीयता ज्यादा कब होगी, सो जब इनका पीएच कैसा होगा, घटता घटता बहुत कम होगा। समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? सो उसी के आधार पर देखें, सो एसिटिक एसिड एक वीक एसिड है, दुर्बल अम्ल है, लेकिन भाई इसके पीछे कारण क्या है, तो ध्यान से सुनिएगा। इसके पीछे कारण ये है कि इसमें आयनन की मात्रा कैसी होती है, कम होती है। इसमें <coughs> आयनन की मात्रा कैसी होती है बेटा? कम होती है। अच्छा एक चीज और सुनिएगा, एसिटिक एसिड को लेकर ही, किसको लेकर बेटा? एसिटिक एसिड को लेकर ही, यानी कि अब एक और चीज हम जानेंगे किसके बारे में, एसिटिक एसिड को लेकर, कि मैम हमें ये बताइए कि इसका सूत्र क्या होता है, इसका फॉर्मूला क्या होता है। तो भैया वो C H three C double O H. Ma'am ये क्या है? सो भाई ये है इसका फॉर्मूला। क्या है इसका फॉर्मूला? सो फॉर्मूला होगा C H three C double O H. ये एसिटिक एसिड का सूत्र फॉर्मूला होता है। मैम ये एसिटिक एसिड किसमें पाया जाता है? सो ध्यान से सुनिएगा, ये जो एसिटिक एसिड है ना, ये जो एसिटिक एसिड यानी कि भाई एसिटिक अम्ल है ना, ये विनेगर यानी कि सिरके में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? सो ये विनेगर यानी कि सिरके में पाया जाता है। ओके डन, सिरके में एसिटिक एसिड ही होता है, ध्यान रखना। सो ये थी आपके सामने एक कहानी जहां हमने जाना कि एसिटिक एसिड एक वीक एसिड है क्योंकि इसमें आयरन की मात्रा कम है। हमने ये जाना, हमने जाना कि एसिड वीक होता है। सो भैया एसिड स्ट्रॉन्ग भी होते होंगे, हमें कैसे पता चलेगा? उनके पीएच के आधार पर, पीएच के बेस पर। सो मैंने आपको एक छोटा सा कॉन्सेप्ट यहाँ पर क्लियर किया। फिर मैंने आपको बताया कि एसिटिक एसिड का फॉर्मूला क्या होता है, सो वो C H three C double O H होता है। एंड वेरी इंपॉर्टेंट, सिरके में कौन सा एसिटिक होता, आ, कौन सा एसिड होता है? Acetic acid. First question done. So यदि आपने फर्स्ट क्वेश्चन का यही आंसर लगाया है ना, तो जल्दी से अपने आप को एक नंबर दे दो, और अगर ये आंसर नहीं लगाया है तो वहीं पर उसे क्रॉस कर दो। ओके, नाउ सेकंड क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, प्रबल अम्लीय विलयन में मैथिल ऑरेंज का रंग होता है। अब हमसे क्या बोल रहे हैं? हमसे बोल रहे हैं कि जो प्रबल अम्लीय विलयन है, यानी कि भैया जो स्ट्रॉन्ग एसिडिक सॉल्यूशन होता है, क्या बोला है? स्ट्रॉन्ग एसिडिक सॉल्यूशन जो होता है, यानी कि हमसे बोला जा रहा है प्रबल अम्लीय विलयन में भैया मैथिल ऑरेंज का, मैथिल ऑरेंज का रंग होता है। बताओ क्या नीला होगा, पीला होगा, लाल होगा, या फिर कैसा होगा बेटा? कलरलेस यानी कि रंगहीन। पहले तो मैम आप हमें ये बताइए कि मैथिल ऑरेंज क्या है। सो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ये एक सूचक होता है। क्या होता है बेटा? सो ये है एक इंडिकेटर। क्या है ये? एक इंडिकेटर, हिंदी में जिसे हम क्या बोलते हैं चुन्नू मुन्नू, सूचक बोलते हैं। तो मैम ने आपको क्या बताया कि मेथिल ऑरेंज एक इंडिकेटर यानी कि क्या होता है, सूचक होता है। और हमसे बोला है कि प्रबल अम्लीय विलयन में इसका रंग क्या होगा। सो भैया एक बात बताओ, अगर हमसे पूछ रहे हैं प्रबल अम्लीय विलयन में, है ना। हमसे पूछ रहे हैं किसमें, प्रबल अम्लीय विलयन में, तो हमसे ये भी तो बोलेंगे ना कि प्रबल क्षारीय विलयन में क्या होगा। हम्म, प्रबल अम्लीय विलयन में और प्रबल क्षारीय विलयन में क्या होगा। हम्म, प्रबल क्षारीय विलयन में रंग क्या होगा इसका। तो भाई ऐसे क्वेश्चन तो हमें काफी ज्यादा मिलते हैं। हाँ, तो ये तो एक बार में याद कर लेना। सो प्रबल अम्लीय विलयन में मैथिल ऑरेंज का रंग कैसा होगा भैया, लाल होगा। प्रबल अम्लीय विलयन में इसका रंग कैसा होगा, रेड यानी कि लाल। और वहीं अगर बात आती है प्रबल क्षारीय विलयन की, सो ध्यान रखिएगा भाई वो कैसा होता है, पीला यानी कि येलो। समझ पाए कि नहीं समझ पाए? ऑल डन, कोई समस्या कोई डाउट? तो ये था हमारा सेकंड क्वेश्चन, हमने इसका भी आंसर बहुत अच्छे से जान लिया, बहुत अच्छे से समझ लिया है। नाउ नेक्स्ट आते हैं अब हम, ठीक है, ओके। सो ये रहा क्वेश्चन नंबर थर्ड आप सभी के सामने। H2S विलयन का पीएच मान है। पहली बात तो मैम ये H2S क्या है, वीडियो पॉज करना अभी नहीं, पहले सुन लो, वीडियो पॉज करके अब आंसर देना कि H2S क्या होता है, ठीक है ना, इसके बारे में जानते हैं। और H2S विलयन, इसका जो सॉल्यूशन है यानी विलयन है, उसका पीएच मान क्या है। पीएच का full form potential of hydrogen होता है, और इस चैप्टर में आपको पीएच इतना ज्यादा पढ़ने को मिलेगा कि बस पूछो ही मत। और भाई मजेदार चैप्टर है, बहुत मजा आएगा इसको पढ़ने में। अगर आपने अभी तक इसके चैप्टर के वीडियोस नहीं देखी हैं वो जरूर से जरूर जाके देख लेना। सो H2S विलयन का पीएच मान क्या होगा भाई, जीरो होगा, सात से कम होगा, सात होगा या फिर सात से ज्यादा होगा बेटा, क्या लगता है क्या होगा? देखो आपको वीडियो पॉज करके आंसर देना है जब तक मैं आपको इसकी थोड़ी सी कहानी, थोड़े से कुछ कॉन्सेप्ट क्लियर करती हूँ। H2 अगर H2S की अगर मैं बात करती हूँ ना बेटा, सो ये है हाइड्रोजन सल्फाइड। क्या है भाई? सो ये होता है हाइड्रोजन सल्फाइड। हमने देखा कि ये है हाइड्रोजन सल्फाइड, वेरी इंपॉर्टेंट। इसके बारे में अगर मैं बात करूं तो इसका जो पीएच का मान है ना भाई वो सात से कम होगा, यानी ये किस प्रकृति का होगा, अम्लीय प्रकृति का होगा। सात से कम में हम क्या बोलेंगे कि इसकी प्रकृति कैसी होगी बेटा, सो वो होगी अम्लीय। एंड वेरी इंपॉर्टेंट, अगर हम हाइड्रोजन सल्फाइड की बात करें ना, इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स जानिएगा, और वो पॉइंट्स क्या है, इसको एक काम करती हूँ मैं अलग से ऐसे बुलेट में लिखती हूँ कि ये ज्वलनशील, क्या बोला जा रहा है कि ये क्या करता है, ज्वलनशील। लो भाई हमारा ये पेन क्यों नहीं चल रहा ठीक से, हम्म, ये ज्वलनशील रंगहीन क्या है भैया, सो रंगहीन ये गैस है बेटा, ये एक ज्वलनशील रंगहीन गैस है जो सड़े हुए अंडे की गंध जो है उसके पीछे विशिष्ट कारण यही होता है। सड़े हुए अंडे की विशिष्ट गंध इसी के कारण आती है, समझ रहे हो? सो सड़े हुए सड़े हुए अंडे की विशिष्ट गंध, अंडे की बेटा विशिष्ट गंध क्या कहा है, इसी के कारण आती है। ओके डन, कोई कंफ्यूजन? सो क्वेश्चन नंबर थर्ड हमने जान लिया। हमने ये जाना कि भैया H two S विलयन, H two S solution क्या, इसका पीएच मान क्या है। तो पहले मैम ने आपको बताया कि एच टू एस बेटा हाइड्रोजन सल्फाइड है। फिर मैम ने आपको बताया कि ये ज्वलनशील रंगहीन गैस है, कलर गैस, कलरलेस गैस है। फिर मैंने बताया सड़े हुए अंडे की विशिष्ट गंध इसी के कारण आती है। दूसरी चीज की इसका पीएच सात से कम है। सात से कम होने के कारण हम ऐसा बिल्कुल कह सकते हैं कि इसकी प्रकृति कैसी होगी, अम्लीय होगी। ठीक है, चलिए नाउ नेक्स्ट आते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर फोर। भैया बता दो शुद्ध जल का पीएच मान है। हम्म चैप्टर में हमने ये जाना है कि जो शुद्ध जल होता है उसका पीएच मान क्या होता है। जिसको नहीं पता है, अभी थोड़ी देर पहले भी मैंने कुछ कॉन्सेप्ट यहाँ पर क्लियर किए हैं। पहली बात तो छाप लो अपने दिमाग से, दिमाग में कि जो पीएच होता है, पीएच स्केल सात से चौदह के बीच होता है भाई। चलो एक चीज सब गई। इसी के साथ अगर हम बात करें कि वे पदार्थ जो जीरो से सात के बीच आते हैं वो कैसे होते हैं, तो आप क्या बोलोगे कि मैम हमें पता है कि भैया वो एसिडिक नेचर के होते हैं, मैम वो अम्लीय प्रकृति के होते हैं। और वहीं अगर पदार्थ सात से चौदह के बीच होते हैं सो मैम हमें पता है कि वो क्षारीय प्रकृति के होते हैं। कैसे होते हैं बेटा? वो क्षारीय प्रकृति के होते हैं। इसी के साथ मैं आपको एक चीज़ और यहाँ पर क्लियर करना चाहती हूँ अम्लीय और क्षारीय के बारे में। और वो चीज़ क्या है कि भैया अब इनके बीच की और इनके बीच की कहानी थी, कहानी अगर यहाँ पर आकर रुकती है। अच्छा एक चीज़ और, अम्ल क्या करते हैं? सो सुनो, अम्ल जो है भाई वेरी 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 इंपॉर्टेंट कि अम्ल स्वाद में कैसे होते हैं। सो अम्ल स्वाद में होते हैं खट्टे। और वही क्षार की अगर हम बात करें सो क्षार स्वाद में कैसे होते हैं? सो ये स्वाद में होते हैं कड़वे। क्या जाना हमने कि अम्ल स्वाद में खट्टे होते हैं और ये क्षार जो है ये स्वाद में कड़वे होते हैं। सो ये कहानी होती है डन। अम्लीय क्षारीय की कहानी भी समझ में आ गई, हमारा पीएच भी हमने देख लिया। अब हमने जाना कि शुद्ध जल की बात आती है तो मैम इसमें तो हमने कभी नहीं देखा कि हमारा जो शुद्ध जल है वो खट्टा है।
या फिर ये कड़वा है। तो क्यों नहीं होता? क्योंकि अम्ल का, शुद्ध जल का जो पीएच होता है वो सात होता है। सात मतलब ना ही भाई वो अम्लीय प्रकृति का होगा और ना ही वो क्षारीय होगा, बल्कि इसकी प्रकृति कैसी होगी? न्यूट्रल यानी कि उदासीन होगी। सो सुनो, क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑब्वियस सी बात है ग यानी कि सात, क्योंकि शुद्ध जल का पीएच मान क्या होगा? सो वो होगा सात, क्योंकि ये कैसा होता है? न्यूट्रल, उदासीन प्रकृति का होता है। और पानी, शुद्ध जल की बात चल रही है तो इसको क्या ही बोलें फिर, आपको पता ही है कि जल ही जीवन है, पानी नहीं तो हम भी नहीं। क्या बिना पानी के जिंदा रह सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं रह सकते। और अभी तो गर्मियों का समय है, जितना पानी पी सकते हो उतना ही पानी पियो, है ना, उतना पानी तो पियो ही, ऐसा बोलना चाहिए। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव। सो जो हमसे कह रहा है कि भाई ए बी सी तथा डी विलयनों के पीएच का मान क्रमशः यहाँ दिया है बेटा ग्यारह, नौ दशमलव पाँच, तीन दशमलव पाँच, छह दशमलव पाँच है। इनमें से सबसे ज्यादा क्षारीय विलयन होगा। आपके सामने कुछ कंडीशंस हैं, जैसे कंडीशंस क्या मतलब सॉल्यूशंस दिए हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ सॉल्यूशन ए लिख रही हूँ, सॉल्यूशन बी लिख रही हूँ, सॉल्यूशन सी लिख रही हूँ और सॉल्यूशन क्या लिख रही हूँ, डी लिख रही हूँ। ध्यान से सुने, इन सभी सॉल्यूशंस की बात आती है तो ए का सॉल्यूशन उसके पीएच क्या है, 11 है, बी का कितना है मैम, कितना होगा बेटा, 9.5 होगा, सी का कितना होगा, 3.5 होगा, डी का कितना होगा, सो वो होगा 6.5। समझे कि नहीं? तो हमने क्या जाना भाई, सो हमने ये जाना है कि ए बी सी डी, हमने देखा चार तरीके के सॉल्यूशन थे, हमने सबके पीएच जो नंबर है, पीएच मान जो है वो हमने यहाँ लिख दिया। अब वो कह रहे हैं कि इनमें से सबसे ज्यादा क्षारीय विलयन बताओ किसका होगा। देखो भैया, क्षारीयता के बारे में बात तो तभी होगी ना जब पीएच हमें कहाँ से कहाँ तक मिलेंगे बेटा। सो जब हमें पीएच मिलेंगे कहाँ से कहाँ तक, सात से लेकर चौदह तक, क्योंकि अभी मैम तीसरी बार आपको बताने जा रहे हैं कि भैया अगर पीएच सात से चौदह के बीच है, मतलब पदार्थ का पीएच सात से चौदह के बीच है, तो समझ जाना कि वो क्षारीय प्रकृति का होगा। यानी तुम्हारे दो ऑप्शन तो ऐसे ही उड़ा दिए मैंने, मैंने तुम्हारे दो ऑप्शन उड़ा दिए, मतलब सी ओ डी सॉल्यूशन तो हो ही नहीं सकता है। यानी बेटा सुनो, ये तो आंसर किसी भी कंडीशन में है ही नहीं। एक चीज तो कंफर्म हो गई कि ये नहीं हो सकता। कारण क्या है? क्योंकि इनका पीएच सात से कैसा है भैया, कम है।
कारण क्या है? तो इनका पीएच सात से कैसा है? कम। तो बात आती है फिर मैम आंसर क्या होगा? तो हमने जाना या तो 11 या तो 9.5 होगा। वहां एक सेंटेंस यूज है, सबसे ज्यादा क्षारीय विलयन बोल रहे हैं, सर्वाधिक क्षारीय विलयन यानी सबसे ज्यादा क्षारीय विलयन की बात चल रही है। तो मैंने बताया था जैसे जैसे पीएच भाई क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा, क्षारीयता भी उसकी कैसी होती जाएगी, इंक्रीज, यानी क्षारीयता भी बढ़ती जाएगी। तो हमने देखा कि भाई पीएच सात से चौदह के बीच जब गया, हमने क्या देखा, पीएच सात से चौदह के बीच जैसे जैसे बढ़ता गया, हमने देखा है यहाँ पर नौ दशमलव पाँच भी मिल रहा है और क्या मिल रहा है, ग्यारह भी। क्षारीयता प्रबल्य सबसे ज्यादा दोनों में से किस कंडीशन में होगी? ऑब्वियस सी बात है जिसका पीएच क्या होगा, ग्यारह, यानी कि सॉल्यूशन क्या होगा, ए। इसी के अकॉर्डिंग आंसर क्या हो जाएगा, ग होगा। समझ गए ना? हमसे जो जो पूछा था ना वही कर रहे हैं, हाँ कुछ अलग से कुछ मन से नहीं कर रहे हैं। तो हमने जान लिया कि ठीक है भाई, अगर हम इन चारों सॉल्यूशन को लेते हैं तो दो के तो पीएच सात से कम है, ये तो आंसर है ही नहीं, सबसे ज्यादा क्षारीय विलयन ये होगा नहीं, या तो ग्यारह या तो नौ दशमलव पाँच। और जैसे जैसे पीएच बढ़ता है तो क्षारीय बढ़ता, क्षारीयता बढ़ती है, इसका मतलब इसके अकॉर्डिंग आंसर क्या हो जाएगा, ग्यारह। ठीक है, चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर ग हो गया। क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ, वह लवण जो जल में घुलने पर न्यूट्रल यानी उदासीन विलयन देता है, सॉल्यूशन देता है, वो क्या होगा? भाई देखो चार तरीके के ऑप्शन आपके सामने दिए हैं, चार तरीके के ऑप्शन यहाँ पर बताए गए हैं, तो ध्यान से सुने। वह लवण यानी कि वह सॉल्ट, वह लवण यानी कि सॉल्ट जो जल में घुलने पर न्यूट्रल यानी उदासीन सॉल्यूशन या विलयन देगा, इनमें से क्या लग रहा है वो क्या आंसर देगा। अब हमें बात करना है कि उस सॉल्ट के बारे में जो जल में घुलने पर न्यूट्रल सॉल्यूशन दे, क्या लगता है क्या होगा आंसर? तो ध्यान से सुनेंगे, इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, जो उदासीन सॉल्यूशन देगा। और वो इन चारों ही ऑप्शन को अगर हम ध्यान से देखें तो वो दे रहा है पोटेशियम क्लोराइड, यानी कि वो दे रहा है KCl। लेकिन मैम ये KCl कैसे दे रहा है? तो सुनो, पहली बात तो ये KCl क्या है? सो भैया ये है पोटेशियम क्लोराइड। क्या है बेटा ये? सो ये है पोटेशियम क्लोराइड। हमने देखा कि ये जो पोटेशियम क्लोराइड है, पहली बात तो ये न्यूट्रल यानी उदासीन सॉल्यूशन कैसे दे रहा है जल में घुलने पर? हाँ हाँ या ना, जल्दी बताओ। तो सुनो, या ये दो चीजों से मिलकर बना है, और वो दो चीजें कौन सी हैं?
वो दो चीजें कौन सी हैं? सो भैया एक तो है हमारा स्ट्रॉन्ग एसिड, क्या बोला मैंने? सो एक तो है स्ट्रॉन्ग एसिड और एक क्या हो जाएगा? स्ट्रॉन्ग बेस। समझ पा रहे हो कि नहीं? अच्छा, इसको हम हिंदी में ही लिख देते हैं, कारण क्या है उसके पीछे, ताकि हमें जगह थोड़ी सी चाहिए होगी। सुनो, यहाँ मैं लिख रही हूँ सिंपली प्रबल अम्ल यानी कि स्ट्रॉन्ग एसिड और दुर्बल अम्ल या सॉरी प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार, इन दोनों से मिलकर ही क्या बनता है? सो ये यहाँ पर बनाएगा एक उदासीन विलयन। तो वह लवण जो जल में घुलने पर उदासीन विलयन देगा, सो भैया वो है क्या? सो जो जल में घुलकर उदासीन विलयन देगा वो पोटेशियम क्लोराइड है। हमने जाना कि ये स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस से मिलकर बन रहा है, इसका स्ट्रॉन्ग एसिड क्या होगा? सो भैया स्ट्रॉन्ग एसिड तो HCl है हमारा, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। वहीं अगर बात किसकी आती है? प्रबल अम्ल की आती है। सो प्रबल अम्ल हमारा क्या हो जाएगा? सो ध्यान से सुनिएगा, ये हो जाएगा पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। क्या हो जाएगा बेटा? सो ये होगा पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। यही जब आपस में मिलते हैं तो ये आपस में मिलकर क्या कर रहे हैं? तो ये वह लवण जो जल में घुलने पर न्यूट्रल हो रहा है, उदासीन सॉल्यूशन दे रहा है, तो वो पोटेशियम क्लोराइड है। क्यों? क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से मिलकर बना है। ओके, सो हमने जाना कि इसलिए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ग होगा। नाउ नेक्स्ट आते हैं, आई होप कि ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। सो क्वेश्चन नंबर सेवन ये रहा आपके सामने। भाई जल्दी जल्दी से इस क्वेश्चन को हमें क्या करते चलना है, रीड, और हमें फिर इसका आंसर देना है। चलो भाई जल्दी से बता दो कि इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा। तो पहले तो इसके लिए हमें इस क्वेश्चन को पढ़ना होगा। क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है कि कोई विलयन यानी कोई सॉल्यूशन भैया ये हल्दी के रंग को रक्ताभ भूरा कर देता है, है ना। सो रक्ताभ भूरा यानी लाल जैसा थोड़ा ब्राउन कलर दे देता है। यदि इसी सॉल्यूशन को अगर हम सार्वत्रिक सूचक में डालें तो, अगर हम इसको किस में डालें फिर यूनिवर्सल, है ना, किस में डालने को बोल रहे हैं इसे? यूनिवर्सल इंडिकेटर, किसमें? यूनिवर्सल इंडिकेटर में डालें तो उसका रंग परिवर्तित होकर बताइए भाई कैसा हो जाएगा, कैसा होगा ये चेंज, बैंगनी में, नीले में, लाल में या फिर हरे में? तो भाई तो बड़ा प्यारा सा क्वेश्चन आया है। जनरली ऐसा होता है ना, पहले तो मैं आपके कुछ कॉन्सेप्ट क्लियर करूंगी, पर हाँ जिन भी बच्चों को ये क्वेश्चन नहीं समझ में आ रहा है वो सुन लो। क्वेश्चन कभी ऐसे आए ना तो भैया उसे पहले तो बहुत अच्छे से रीड करना। तो कोई सॉल्यूशन जो हल्दी के रंग को रक्ताभ भूरा कर देता है, यदि इसी विलयन को हम सार्वत्रिक सूचक यानी यूनिवर्सल इंडिकेटर में डालें तो उसका रंग चेंज हो जाएगा। और मैं आपको बताना चाहती हूँ वो चेंज होकर क्या हो जाएगा, ब्लू में कन्वर्ट हो जाएगा। लेकिन एक क्वेश्चन ही यहाँ पर कि वो कोई विलयन है क्या, किस चीज़ का विलयन है, वो किस चीज़ का सॉल्यूशन है जो हल्दी के रंग को रक्ताभ भूरा कर देता है। सो भैया वो है साबुन। क्या है? साबुन, अपमार्जक। तो बात कुछ इस प्रकार से है कि जो साबुन है वो क्या करता है, साबुन के सॉल्यूशन की ही अगर हम बात करें तो वो हल्दी के रंग को क्या किसमें कन्वर्ट कर देता है, रक्ताभ भूरे में कन्वर्ट कर देता है। और अगर इसी, यदि इसी विलयन को हम यूनिवर्सल इंडिकेटर में डालते हैं तो उसका रंग चेंज होकर किसमें कन्वर्ट हो जाता है, ब्लू यानी कि नीले में। ओके डन। चलिए नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर एट। बड़ा प्यारा सा ये भी क्वेश्चन है कि कोई जलीय विलयन ए, कोई जलीय विलयन ए फिनोल्फथेलिन विलयन को गुलाबी कर देता है। तो सोच के देखो वो जलीय विलयन होगा क्या भाई। देखो हमारे पास दो ही जलीय विलयन है, एक तो बेटा ए है और एक हमारे पास जलीय विलयन क्या है, बी है। क्या बोला है कि एक जलीय विलयन ए है और एक जलीय विलयन बी है। सो कोई जलीय विलयन ए फिनोल्फथेलिन विलयन को गुलाबी यानी कि पिंक कर देता है और विलयन ए में किसी अन्य जलीय विलयन बी को मिलाने पर गुलाबी रंग विलुप्त हो जाता है। सो यहाँ पर मैं थोड़ा सा फिनोल्फथेलिन के बारे में ही बात करना चाहती हूँ। अच्छा, ये सॉल्यूशन पे भी डिस्कशन होगा, पहले पहले इसके बारे पे बात करते हैं। सो बात कुछ ऐसी है भाई कि मैंने यहाँ पर लिखा है फिनोल्फथेलिन के बारे में, ठीक है, हमने यहाँ पर फिनोल्फथेलिन के बारे में लिखा है, मतलब ये वर्ड लिखा है। मैम पहले तो ये बताइए कि ये है क्या। सो ध्यान से सुनेंगे बेटा, ये है यूनिवर्सल इंडिकेटर, सॉरी ये क्या है भैया। सो ये ऑब्वियस सी बात है एक सूचक का काम करता है, बिल्कुल ये एक इंडिकेटर का काम कर रहा है। किसका काम कर रहा है? सो ये है एक इंडिकेटर, यानी कि बेटा ये क्या है, सो ये है सूचक। समझ पाए कि नहीं? हमने देखा कि फिनोल्फथेलिन क्या है, एक सूचक, जैसे मैथिल ऑरेंज क्या था वो भी एक इंडिकेटर ही था, वैसे ही ये भी होता है। अब बात ये आती है कि फिनोल्फथेलिन की बात करें सो अम्लीय विलयन में ये क्या होता है और क्षारीय विलयन में ये कैसा रंग देता है, ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट है जानना। अगर ये समझ में आ गई तो ये कहानी आपको ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगी, आंसर आप खुद ब खुद दे सकेंगे। सो बेटा होता ये है, क्या होता है कि अगर हम बात करें अम्लीय विलयन को लेकर या क्षारीय विलयन को लेकर, है ना, एक साइड में लिख रही हूँ अम्लीय और एक साइड में क्या लिख रही हूँ क्षारीय। क्या लिखा मैंने, एक साइड अम्लीय और एक साइड मैंने क्या लिखा है क्षारीय।
फिनोल्फ्थेलिन में हमने क्या देखा कि इंडिकेटर सूचक ये होता है। अब बात आती है कि मैम ये इंडिकेटर, ये सूचक एसिड के साथ क्या करता है, कौन सा रंग देता है? तो सुनो, एसिड के साथ ये रंगहीन हो जाएगा बेटा, कलरलेस हो जाएगा, इस बात का ध्यान रखेंगे। एंड वेरी इंपॉर्टेंट कि क्षार के साथ कैसा रंग देता है, सो ये क्षार के साथ देता है बेटा गुलाबी रंग, यानी कि पिंक कलर देता है। इसके बेस पर अब मैं आपको ये पूरा क्वेश्चन समझाऊंगी और आप बिल्कुल शाय से आंसर दे सकेंगे। आपकी सहायता के लिए सॉल्यूशन ए लिया है, सॉल्यूशन बी ले लिया। हमसे कह रहे हैं कोई जलीय विलयन, हमसे बोल रहे हैं कोई जलीय विलयन ए है, तो ए फिनोल्फ्थेलिन विलयन को गुलाबी कर दे रहा है। भैया अगर ये जलीय विलयन ए ये फिनोल्फ्थेलिन विलयन को गुलाबी कर रहा है, मतलब बेटा ये कैसा होगा? ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पर क्षार के बारे में बात चल रही है, यानी कि क्षारीय प्रकृति का होगा, तभी तो ये फिनोल्फ्थेलिन सॉल्यूशन को कैसा कर दे रहा है भैया, ये पिंक में कन्वर्ट कर दे रहा है, पिंक बना दे रहा है। डन, आगे बात समझ। अब हमसे क्या कह रहे हैं, विलयन ए में किसी अन्य जलीय विलयन बी को मिलाने पर गुलाबी रंग ही विलुप्त हो गया, गायब हो गया। तो एक बात बताओ, इसमें कौन सा सॉल्यूशन अन्य जलीय विलयन बी ऐसा क्या मिलाया कि इसका जो गुलाबी रंग था भैया, इसका जो क्या था, गुलाबी रंग था, है ना, सुनते चलना, क्या है ये, हम्म ओके, सो इसका जो गुलाबी रंग था वो कैसा हो गया, विलुप्त हो गया। तो भैया फिर ये बी जलीय विलयन क्या होगा? सो ऑब्वियस सी बात है कि ये होगा अम्लीय। समझ पा रहे हो कि नहीं? ए का ए कैसा होगा, क्षारीय प्रकृति का, और बी कैसा हुआ, अम्लीय प्रकृति का हुआ। क्वेश्चन पढ़ने के पहले, मतलब क्वेश्चन बेटा पढ़ने के बाद पहले ये चीज़ ध्यान रखना कि ये अम्लीय विलयन के साथ रंगहीन हो जाता है और क्षार के साथ गुलाबी रंग देता है। हमने जान लिया कोई जलीय विलयन ए फिनोल्फ्थेलिन विलयन को पिंक कर देता है, तो वो जलीय विलयन क्या होगा? ऑब्वियस सी बात है वो क्षारीय ही होगा, तभी तो उसने उसको पिंक कलर कर दिया। और विलयन ए में किसी अन्य जलीय विलयन, अब इसी में हम बी नाम का कोई जलीय विलयन मिलाते हैं तो वो गुलाबी कलर को विलुप्त कर देता है। सो यानी ये क्या होगा, अम्लीय प्रकृति का होगा। समझ गए कि नहीं? अब बात आ गई कि मैम ए समझ में आ गया हमको कि ये क्षार है, बी का समझ में आ गया कि ये अम्लीय है, सॉल्यूशन की बात करें। सो, इसके आधार पर बेटा क्या लगता है पीएच क्या होगा? सो क्वेश्चन है, ऑप्शन है ए प्रबल क्षारीय है तथा बी दुर्बल क्षार है, नेक्स्ट है ए प्रबल अम्लीय है तथा बी दुर्बल अम्ल है। फिर नेक्स्ट है ए का पीएच सात से अधिक है और बी का सात से कम। ए का पीएच सात से कम है, सात से कम होता तो वो क्षार नहीं होता, पहली बात तो। अगर ये सात से कम होता तो वो क्षार नहीं होता और बी का सात से अधिक है तो फिर वो अम्ल नहीं होता। यानी कि बेटा इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर क्या होगा, ग होगा। क्वेश्चन नंबर एट का भाई करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ग, जहां हमने देखा कि भाई ए का पीएच सात से अधिक है यानी कि वो क्षारीय हो जाएगा, बी का पीएच सात से कैसा है, कम है, यानी ये अम्लीय प्रकृति का, जैसा कि हमने आंसर फाइंड किया। समझ रहे हो ना सारी बात को? ओके, नाउ नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन। भाई सोडियम हाइड्रोक्साइड के टेन एम एल विलयन को एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक एसिड के एट एम एल सॉल्यूशन के साथ पूर्ण, इसके साथ पूर्णतः उदासीन पाया जाता है। अब हमसे कह रहे हैं कि एन ए ओ एच के टेन एम एल विलयन को एन ए ओ एच के कितने M L, ten M L विलयन को एच सी एल के एट एम एल विलयन के द्वारा पूरी तरह से उदासीन पाया जाता है। यदि हम उसी एन ओ एच विलयन का ट्वेंटी एम एल लें जो हमने पहले टेन एम एल लिया था, तो एच सी एल विलयन की कितनी मात्रा एन ओ एच यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड को न्यूट्रल करेगी। सो भैया जब ये टेन था तो ये एट एम एल था, ऑब्वियस सी बात है जब ये ट्वेंटी हुआ है सो ये कितना होना चाहिए, सिक्सटीन एम एल होना चाहिए। कितना होगा भाई, सिक्सटीन एम एल होगा। ओके चलिए नेक्स्ट आते हैं। भाई कुछ तो भाई इतने बच्चों वाले क्वेश्चन है कि बस मत ही पूछो, और सारे क्वेश्चन सही चल रहे हैं ना चंगू मंगू आपके, नहीं चल रहे हो तो मैं कॉन्सेप्ट बताते चल रही हूँ बेटा, उस चीज़ का ध्यान रखना और उसी के बेस पे आपको भी आंसर लगाना है। क्वेश्चन नंबर टेन आपके सामने है, अधिक खाने से होने वाले अपच के इलाज के लिए निम्न में से किस प्रकार की दवा का उपयोग किया जाता है। कई बार ऐसा होता है भाई, कई बार ऐसा होता है कि हम बहुत ज़्यादा खा लेते हैं, बिल्कुल गले तक खा लेते हैं और वो हमें डाइजेस्ट नहीं हो पाता, डाइजेशन नहीं होता है प्रॉपर, अपच की स्थिति बनी होती है। तो सुनो, अधिक खाने से होने वाले अपच के इलाज के लिए निम्न में से किस प्रकार की दवा का उपयोग किया जाता है। सो कई बार जब हम अत्यधिक खा लेते हैं या हम कुछ उल्टा सीधा, जैसे मान लो कि गर्मी का मौसम है, खूब मसालेदार खाकर बैठ गए हैं, है ना, और उस पर कोल्ड ड्रिंक पी रहे हैं, चाय भी पी रहे हैं, मतलब पेट में पूरा धमाका बचाकर बैठे हैं हम, तहलका मचा दिया है हमने। सो ऐसी कंडीशन में हमारे पेट में रिएक्शन होगी, केमिकल रिएक्शन, वो वाली नहीं होगी जो एक्चुअल में होनी चाहिए, बम विस्फोट वाली होगी भैया, गड़बड़ हो जाएगी, जिसके कारण हमें किसका यूज करना होगा। तो इसके लिए हम दवा में एंटासिड यानी प्रति अम्ल का क्या करते हैं, प्रयोग। समझ गए कि नहीं? ओके ऑप्शन हमारे पास एंटीबायोटिक था, एनाल्जेसिक था, प्रति अम्ल, एंटीसेप्टिक। आंसर क्या होगा? एंटासिड, प्रति अम्ल। क्वेश्चन नंबर 11 ये रहा आपके सामने। निम्नलिखित में से कार्बनिक एसिड नहीं है। क्या बोला जा रहा है कि इनमें से कौन सा एक कार्बनिक एसिड ही नहीं है भैया, कार्बनिक अम्ल ही नहीं है। एथेनॉइक एसिड होगा, फार्मिक होगा, सिट्रिक होगा या फिर कार्बोनिक एसिड होगा। बिल्कुल सही सोचा है आपने, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? और जहां तक है कि भाई यही ही सोचा होगा, carbonyl acid is the right answer. Carbonic acid बिल्कुल इसका सही आंसर है। ओके, सो हमने क्या देखा कि निम्नलिखित में से कार्बनिक अम्ल नहीं, क्या नहीं है, तो हमने बोल दिया कार्बोनिक अम्ल, ठीक है ना। चलिए कार्बनिक अम्ल की कहानी डन होती है। क्वेश्चन नंबर 12 ये रहा आपके सामने। एक विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है, इसका पीएच निम्नलिखित में से कौन सा हो सकता है? 1, 4, 5, 10। क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना, बहुत सिंपल, बहुत साधारण, बहुत आसान, आप ही आसानी से पढ़ के आंसर दे सकोगे। सो एक विलयन जो है भैया वो लाल लिटमस को नीले में कन्वर्ट कर रहा है। याद करिए मैंने आपको ये या तो एसिड में पढ़ाया होगा या तो बेस में पढ़ाया होगा, या तो अम्ल में पढ़ाया होगा या तो क्षार में। ये कैसे पता चलेगा? तो वो तो पढ़ के ही पता चलेगा। दूसरी चीज़ की आ, इसका पीएच निम्नलिखित में से कौन सा होगा जो लाल को किस में कन्वर्ट कर रहा है, नीले में कर रहा है। ये आपको मतलब मैं आपको ट्रिक से बताती हूँ, ठीक है। जैसे हम सारे ऑप्शन देख रहे हैं भाई, एक भी आंसर हो सकता है, 4 भी, 5 भी, 10, लेकिन अगर आप इन्हें बहुत कॉमनली देखो तो 3 ऑप्शन ऐसे हैं जिनका पीएच 7 से कम है और एक ऐसा है ऑप्शन जिसका पीएच जो है वो 7 से ज़्यादा है। यानी कि भाई अगर मैं मान लेती हूँ कि ये आंसर नहीं है तो ये 3 आंसर होंगे, लेकिन इन तीनों ही कंडीशन में सेम लाइन कैसे सेटिस्फाइड हो सकती है? और अगर हो रही है तो हम एक क्वेश्चन के 3 आंसर कैसे लगा सकते हैं? ये नहीं हो सकता है बेटा, ये क्या हो जाएगा, गलत। मैं आपको बताना चाहती हूँ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, 10 होगा। क्योंकि अगर हम बात करें किसकी, बेस की, यानी अगर हम बात करें क्षार की, इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट बताती हूँ, आगे काम आएंगे। सबसे पहला पॉइंट यही है इसका कि भैया ये टेस्ट में कैसे होते हैं। सो ये टेस्ट यानी कि स्वाद में होते हैं खट्टे। क्या कहा मैंने आपसे कि ये टेस्ट यानी स्वाद में कैसे होते हैं, सौर होते हैं, यानी कि खट्टे होते हैं ये टेस्ट में। And very important, very important, मैंने आपको और क्या सेकंड पॉइंट बताया, तो भैया ये लाल लिटमस को किस में कन्वर्ट कर देते हैं। सो ये लाल, सॉरी हाँ हाँ सही तो है, ये लाल लिटमस को कन्वर्ट कर देते हैं। देखो मैं उल्टा लिख के बैठी हूँ, है ना, बात चल रही है बेस की और लिख के बैठे हैं, बिटर लिखो बिटर। ये टेस्ट में कैसे होते हैं, बिटर यानी कि कड़वे। और ये लाल लिटमस को किस में कन्वर्ट कर देते हैं, नीले में।
ठीक है, लाल को किसमें कन्वर्ट करेंगे? नीले में। अभी थोड़ी देर पहले भी मैंने टेस्ट के बारे में बताया था, फ्लो फ्लो में लिखते चले गए, बट ठीक है मैम ने बता दिया आपको सही कि भैया आंसर क्या होगा, बेस, क्योंकि पीएच इसका क्या होगा, सात से ज्यादा, यानी कि क्या होगा पीएच दस, क्योंकि ऑप्शन में दूसरा कोई पीएच ही नहीं है। हमने जान लिया कि ये लाल को नीले में कन्वर्ट करता है। ऐसा मिलता जुलता एक और क्वेश्चन अभी आगे आएगा, ऐसी बुद्धि लगा के आंसर देना, ठीक है। चलो नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन। एक विलयन नीले लिटमस को लाल कर देता है, इसका पीएच निम्नलिखित में से क्या होगा? अच्छा एक बात बताओ, अब ये क्या कर रहा है, नीले लिटमस को लाल में कन्वर्ट किया जा रहा है, पीएच निम्नलिखित में से क्या होगा? कौन है वो जो लाल, नीले को लाल में कन्वर्ट कर रहा है? किसको? नीले को लाल में। सात पांच आठ चौदह, तीन ऑप्शन ध्यान से देखो, कोई तीन ऑप्शन है जिनका पीएच सात से ज्यादा है। भैया वो एक तो अच्छा सात से ज्यादा छोड़ो, एक का तो पीएच सात ही है, न्यूट्रल उदासीन हो ही नहीं सकता। मैंने कभी ना पढ़ाया उसमें ऐसा, मैंने कभी ऐसा बताया कि अगर पदार्थ का जो पीएच है वो सात होता है तो वो नीले को लाल, नहीं, मैंने नहीं पढ़ाया है। सात में जो इसकी प्रकृति होती है वो उदासीन हो जाती है। सो भैया यह तो आंसर नहीं हो सकता, क्योंकि नीले लिटमस को लाल कौन कर देता है? सो वो कर देता है एसिड, यानी कि बेटा चंगू मंगू अम्ल। अच्छा एक बात बताओ, मैं इतनी देर से बोले ही जा रही हूँ, बोले ही जा रही हूँ, पढ़ाई ही जा रही हूँ, भैया वीडियो को लाइक तो कर दो, वीडियो को लाइक तो कर दो, उसे शेयर तो कर दो, कि बस ऐसे पढ़ते ही जा रहे हो। लाइक शेयर भी करना है हमको, है ना, और प्यारे प्यारे से कमेंट्स करना, यहाँ तक की कहानी डन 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 ना। चलो तो एक विलयन नीले लिटमस को लाल कर देता है, इसका पीएच निम्नलिखित में से क्या होगा? सात तो नहीं हो सकता, ये न्यूट्रल उदासीन है। अब मैम चौदह, आठ या पांच, देखो ये दो भी नहीं हो सकते क्योंकि इनका पीएच सात से ज्यादा है, यानी इसका आंसर क्या होगा पांच, क्योंकि ऐसा किसमें होता है, एसिड। एसिड ही नीले लिटमस को किसमें कन्वर्ट कर देता है, सो लाल में कर देता है। इसका पीएच भी बोल रहे हैं, इनमें से क्या होगा, सो भैया पांच होगा। एक और इम्पॉर्टेंट चीज कि एसिड का टेस्ट कैसा होता है, सो जो अभी हमने बेस में लिख दिया था क्षार में, वही होता है, यानी ये टेस्ट में कैसे होते हैं, सौर यानी कि खट्टे। एंड वेरी इंपॉर्टेंट कि ये H प्लस आयन देते हैं, हाइड्रोजन आयन देने का काम करते हैं, ठीक है। चलो question number thirteen done. Question number fourteen की तरफ आते हैं। एक विलयन फिनोल्फथेलिन को गुलाबी कर देता है, इस घोल का सबसे संभावित पीएच होगा। आपको सिंपली बोल रहे हैं कि वो एक विलयन है जो फिनोल्फथेलिन को गुलाबी कर देता है। सोच के देखो भैया, अब भी बताया था फिनोल्फथेलिन पहली बात तो एक सूचक है, इंडिकेटर है। अगर ये कहाँ से आ गई लाइन? हाँ जी, ये सूचक है। अगर बात अम्ल में इसकी आएगी या बात क्षार में आती है तो सुन लीजिए दोनों कान खोल के। अम्ल में ये कैसा होता है भैया? रंगहीन कलरलेस होता है। और क्षार में कैसा होगा बेटा? तो क्षार में ये गुलाबी रंग देता है। अब आपसे बोल रहे हैं कि आप बताओ कि एक विलयन जो फिनोल्फथेलिन को गुलाबी कर देता है, फिनोल्फथेलिन को गुलाबी करने का काम तो ये तो क्षार का हो गया। तो इस गोल का सबसे संभावित पीएच क्या होगा? छह चार नौ सात। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, अगर क्षार बोल रहे हैं, क्षार का ये काम है, तो ये तो हो ही नहीं सकता और ये दोनों तो अम्ल के पीएच है, यानी इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बेटा? नाइन होगा। यानी इसका सही आंसर क्या होगा? नौ। क्यों होगा ये भी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। एक विलयन में मिथाइल ऑरेंज सूचक का रंग पीला होता है, इस गोल का पीएच होने की संभावना है। अच्छा एक बात बताओ, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ कि एक विलयन है, इसमें मिथाइल ऑरेंज का जो सूचक का रंग है वो पीला होता है और इस गोल का पीएच होने की संभावना है। मैम ये है क्या? बेटा ये इंडिकेटर है, इंडिकेटर होता है हिंदी में जिसे हम क्या बोलते हैं, सूचक। तो ये एक इंडिकेटर यानी कि क्या है, सूचक। और ध्यान से सुनेंगे कि अगर इसका रंग पीला होता है तो इसका पीएच संभावित कितना होगा, सात से ज्यादा। अरे अब भी तो बताया था स्टार्टिंग के क्वेश्चन में कि भैया अम्ल में अगर ये जाएगा सो अम्ल में ये कैसा कलर देता है और क्षार में ये कैसा कलर देता है। याद करिए, याद करिए हमने क्या देखा था। बताऊं क्वेश्चन, रुको स्टार्टिंग के क्वेश्चन दिखाती हूँ अभी। ऐसे अगर वहां अच्छे से सुन लिया होता तो अभी दो मिनट में बन जाता। ये रहा वो क्वेश्चन, प्रबल अम्लीय विलयन में मेथिल ऑरेंज का रंग कैसा होता है? रेड होता है। मिल गया ना, बस उसी से ही मिलता जुलता था। अब आप सोचो कि आपको डायरेक्ट तो नहीं मिला ये आपको, लेकिन घुमा फिरा के तो मिला ना। आंसर क्या होगा? सो आंसर होगा सात से ज्यादा। क्यों होगा? क्योंकि ऑब्वियस सी बात है भाई, ये एसिड के साथ तो रेड कलर दे रहा है और क्षार के साथ कैसा कलर देता है, येलो कलर, पीला। ये मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताया था। और इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सात से अधिक, क्योंकि क्षार के साथ पीला दे रहा है और क्षार का पीएच सात से चौदह के बीच होता है। ओके चलिए question number fifteen done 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 done. Question number sixteen, ततैया के डंक के उपचार के लिए उपयोग किया जा सकता है बेकिंग सोडे का, धोने का सोडा, सिरका या फिर मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, जिसे हम मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड के नाम से भी जानते हैं। सो क्या लगता है क्या होना चाहिए? सो ततैया के डंक के उपचार के लिए उपयोग किया जाता है। भैया ध्यान से सुनो, इसका करेक्ट आंसर सिरका होगा। सिरका जो है वो एसिडिक नेचर का होता है, यानी कि ये अम्लीय प्रकृति का होता है। वहीं अगर हम ततैया के डंक की बात करें तो उसमें क्षारीय होता है वो, यानी वो अम्लीय नहीं है, वो क्षारीय प्रकृति का है। अब बात आती है कि जब ये आपस में मिलते हैं, सिरका देखो वो क्षारीय प्रकृति का हो गया, एसिड हमने लगा दिया, मतलब हमने ततैया के डंक के उपचार के लिए एसिड लगा दिया, सो वो उस लोकेशन को क्या करता है, उस स्थान को न्यूट्रल यानी बेस, क्योंकि काटने के बाद भाई बहुत दर्द होता है, जलन होती है, पीड़ा होती है, तकलीफ होती है। सो जब वो न्यूट्रल हो जाता है तो हमारा दर्द कैसा होता है, गायब हो जाता है। समझ गए कहानी? तो हमारा क्वेश्चन नंबर 16 होता है डन। आंसर क्या होगा, ग होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 17, हमारे पेट में प्राकृतिक रूप से बनने वाला अम्ल है। सो भैया हमारा जो पेट होता है, हमारा जो प्यारा सा छोटू सा स्टमक है ना बेटा, सो इस स्टमक में नेचुरली कौन सा एसिड होता है, नेचुरली पूछ रहे हैं, हाँ नेचुरली कौन सा एसिड है, एसिटिक एसिड है बेटा, या फिर सिट्रिक एसिड है क्या? हाँ सिट्रिक एसिड यहाँ पर आ सकता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड होगा या फिर H two S O four sulphuric acid होगा। जल्दी बोलो कि वो एसिटिक एसिड है, गोला ना बनो वरना आप आंसर ही लगा के बैठ जाओ। भैया एच सी एल होगा उसका करेक्ट आंसर क्या होगा, एच सी एल। मैम ये एच सी एल क्या होता है बेटा, हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है, ये ऑलरेडी हमारे स्टमक में होता है, जो बेसिकली अगर हमारे खाने के साथ कोई बैक्टीरिया हमारे स्टमक में चले जाते हैं तो ये उसे वहीं पर क्या कर देता है, किल कर देता है, यानी मारने का काम करता है। इसी के साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जो एच सी एल होता है ये हमारा दोस्त दुश्मन भी होता है। कई बार जो हम अनशन खा पी लेते हैं, वैसे तो ये हमें प्रोटेक्ट कर रहा है कि खाने के साथ कोई बैक्टीरिया अगर आएगा स्टमक में तो ये उसे वहीं किल करेगा, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि ये हमारा दुश्मन बन जाता है क्योंकि हम पेट में अनशन चीज़ें खा पी के बैठ जाते हैं, तो जिसके कारण एच सी एल की मात्रा इंक्रीज हो जाती है और हमारे पेट में जलन, एसिडिटी, कई तरीके की समस्याएं होती हैं। ओके, सो हमारे पेट में नेचुरली कौन सा एसिड होता है? सो भैया नेचुरली हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर अब हमारा है 18, निम्नलिखित में से कौन सा एक अपने डंक के माध्यम से त्वचा में अम्लीय तरल को इंजेक्ट नहीं करता है? सो वो कौन है जो अपने डंक के माध्यम से अम्लीय तरल को इंजेक्ट नहीं करता? भैया अब भी हमने इसके कॉन्सेप्ट पढ़े, अब भी हमने कहानी जानी। एक बात बताओ, मधुमक्खी आंसर होगा नहीं, चींटी भी नहीं है, बिच्छू बूटी भी नहीं है, भैया इसका आंसर क्या है? ततैया। ततैया जो होता है वो अपने डंक के माध्यम से जो त्वचा यानी कि जो हमारी स्किन होती है उसमें अम्लीय तरल को इंजेक्ट नहीं करता है, अम्लीय तरल को इंजेक्ट नहीं करता है, बल्कि किसे करता है? क्षारीय तरल को करता है। किसे करता है? क्षारीय तरल को। सो, निम्नलिखित में से कौन सा अपने डंक के माध्यम से त्वचा में अम्लीय तरल को इंजेक्ट नहीं करता है? सो, वो ततैया है, क्योंकि ये क्षारीय तरल को इंजेक्ट करता है। कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिएगा कि वो क्षारीय तरल कौन सा है जो ततैया डंक के माध्यम से व्यक्ति को, जब वो डंक मारता है ना तो उससे वो उसमें व्यक्ति में चला जाता है। कौन सा है वो क्षार का नाम, जल्दी बताना। ओके चलिए क्वेश्चन नंबर 19, निम्न में से एक अपच की दवा है। अपच मतलब वही भाई डाइजेशन सही ना हो पाने के कारण, खाने के ना पच पाने के कारण, खाने के भाई सही तरीके से ना पच पाने के कारण बेटा जल्दी से बता दो कि हमारे आ, मतलब शरीर में हमें क्या चीज़ें लेनी चाहिए दवा के रूप में ताकि हमारा खाना जो है वो थोड़ा सा डाइजेस्ट हो सके। देखो भैया सोडियम हाइड्रोक्साइड तो हो ही नहीं सकता है ना, सोडियम हाइड्रोक्साइड का इसमें ये हेल्प नहीं करेगा। फिर मैग्नीशियम मैग्नीज हाइड्रोक्साइड होगा क्या? नो। पोटेशियम हाइड्रोक्साइड होगा क्या? ना जी ना, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड भी नहीं होगा। फिर क्या होगा? सो ध्यान से सुनिएगा, ये होगा मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। सो एक अपच की दवा इनमें से कौन सी है? सो वो है भाई मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, मधुमक्खी के डंक में होता है, क्या होता है? क्या लगता है कि जो मधुमक्खी का डंक है उसमें क्या होता है? अम्लीय तरल होता है, नमक तरल होता है, विलयन होता है, क्षारीय विलयन होता है या फिर अल्कोहल होता है। सो अभी हमने एक क्वेश्चन आना था इसी तरीके का, थोड़ा सा पीछे चलते हैं, थोड़ा सा पीछे चलते हैं, ये भी नहीं था, ये था ततैया के डंक के उपचार, नहीं नहीं ये भी नहीं था भाई, कहाँ चला गया वो क्वेश्चन? हाँ हाँ, निम्नलिखित में से कौन एक अपने डंक के माध्यम से त्वचा में अम्लीय तरल को इंजेक्ट नहीं करता? मतलब कोई तीन तो कर रहे होंगे, मधुमक्खी, चींटी और बिच्छू पुट्टी। तो हमें एक बात पता चली कि यार ततैया जो है वो क्षारीय विलयन इंजेक्ट विलयन जो है वो इंजेक्ट करता है, क्षार को इंजेक्ट करता है। इसका मतलब ये तीन क्या कर रहे होंगे? अम्ल। तो ऑब्वियसली ऑब्वियसली बात है, इसके अकॉर्डिंग तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर क, क्योंकि मधुमक्खी के डंक में क्या होता है? अम्लीय तरल होता है। कमेंट करके बताओ कौन सा होता है, आंसर दो, मैंने क्लास में पढ़ाया है भाई आपको। हम्म चलो क्वेश्चन नंबर इलेवन, ततैया के डंक में होता है। अब तो बिल्कुल सोचना ही नहीं, बिल्कुल नहीं सोचना है। चीनी विलयन होगा, क्षारीय तरल होगा, नमक विलयन या फिर अम्लीय तरल होगा। सो ऑब्वियस सी बात है, क्या होता है? क्षारीय तरल होता है। ततैया के डंक में क्या होता है? सो इसमें क्षारीय तरल होता है, ठीक है ना। इसके पहले अगर विलयन बोला तो उसको हम क्या बोलेंगे? क्षारीय तरल तरल। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 22, वह गुण जो अम्ल द्वारा नहीं दिखाया जाता है। अच्छा एक बात करो, बताओ अम्ल कौन कौन से गुण बताते हैं, ये तो आपने कितनी बार पढ़ लिए। अब इनमें से देख के बताओ कि कौन सा अम्लों द्वारा नहीं दिखाया जाता है। खट्टा स्वाद, वे साबुन की तरह लगते हैं ये वाला, या वे लिटमस को लाल कर देते हैं ये वाला, या उनका पीएच सात से कम होता है। तो मैं आपको बता दूं, अब भी जाना हमने भैया स्वाद में कैसे होते हैं, सो ये टेस्ट में होते हैं सौर, यानी कि कैसे होते हैं खट्टे।
ये साबुन की तरह लगते हैं, सोपी लगते हैं, इसको होल्ड करते हैं। ये लिटमस को लाल कर देते हैं। अच्छा, लिटमस में भी कैसे बेटा? सो ये नीले लिटमस को, किसको? नीले लिटमस को किसमें कन्वर्ट कर देते हैं चन्नू चंगू मंगू? तो सुनो, ये उसे लाल में परिवर्तित कर देते हैं, लाल लिटमस में बदल देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, इनका पीएच सात से कम होता है। जी हाँ, बिल्कुल सही कहा है कि एसिड का जो पीएच होता है वो सात से कम है, यानी कि ये तीन ऑप्शन तो सेटिस्फाइड है, लेकिन ऑप्शन नंबर बी नहीं है। तो बिल्कुल सही बोला है, वह गुण जो अमृत द्वारा नहीं दिखाया जाता, तो सुनो वे साबुन की तरह कैसे लगते हैं, सोपी, ये इसका गुण नहीं है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 23, बेकिंग सोडे का क्या सूत्र है? बेकिंग सोडा जिसका हम जनरली रसोई घर में प्रयोग करते हैं, खाने पीने में इसका प्रयोग किया जाता है, है ना, किचन में इसका यूज किया जाता है कि नहीं। सो बेकिंग सोडे का एक्चुअली में सूत्र क्या होता है? आपके सामने यहाँ पर लिखा है K2CO3, आपके सामने KHCO3, NaHCO3 या NO2CO3। बेटा ध्यान से सुनेंगे, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो वो होगा sodium, sodium hydrogen, sodium hydrogen carbonate. क्या होगा? सो, इसका सही आंसर होगा sodium hydrogen carbonate. Okay, so baking सोडे का फॉर्मूला भी यहाँ पर डन होता है, जिसका जनरली रसोई घर में प्रयोग किया जाता है, किचन में इसका यूज करते हैं। क्वेश्चन नंबर 24, विरंजक चूर्ण बनाने के लिए निम्नलिखित में से किसकी क्लोरीन से अभिक्रिया कराई जाती है? अब बात आ रही है यहाँ पर विरंजक चूर्ण को बनाने की, कि इनमें से किसकी क्लोरीन से जो है अभिक्रिया कराई जा सकती है ताकि विरंजक चूर्ण मिल सके। सो, क्या लगता है भाई, यहाँ पर हमारे सामने सी आ, सामने है सी ए एस ओ फोर, हमारे सामने है इसी के साथ साथ कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, भैया मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। सो विरंजक चूर्ण बनाने के लिए निम्नलिखित में से किसकी क्लोरीन से अभिक्रिया कराई जाती है? सो करेक्ट आंसर क्या होगा? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की। किसकी बेटा? सो ध्यान से सुनेंगे, किसकी किसकी किसकी? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की। ओके, हाइड्रोक्साइड की अभिक्रिया कराई जाती है, ठीक है ना। चलिए, और अब आते हैं हम हमारे अंतिम प्रश्न की तरफ, पर उसके पहले जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे या एक काम करते हैं, ये रहा आपके सामने लास्ट क्वेश्चन, फटाफट से रीड करो और मुझे बताओ इसका आंसर क्या होगा। चलिए तो जल्दी से बताइए, ये क्लोर एल्कली प्रक्रम के क्या उत्पाद हैं? हमने इस प्रोसेस के बारे में जाना है जहां पर हमने पढ़ा था कि जो NaCl होता है, यानी कि जो सोडियम क्लोराइड होता है, इसका जल के साथ क्या कराया जाता है, विद्युत अपघटन किया जाता है। और हमने पढ़ा था कि जब ये प्रोसेस होती है, प्रक्रिया होती है, तो हमें तीन चीज़ प्राप्त होती हैं, और वो तीन चीज़ क्या है, जब इनमें विद्युत का प्रवाह कराएंगे। एक्चुअली में सही सेंटेंस हम ऐसा बोल सकते हैं कि जो NaCl होता है, NaCl जो इनका क्या कराया जाता है? सो इनमें विद्युत का जब हम प्रवाह कराएंगे, जब ये पानी से मिलेगा और इसमें अगर विद्युत का प्रवाह कराया जाएगा सो क्या होगा? तो भाई ये तो आपको पता है कि NaCl क्या होगा, सो ये Na प्लस और ये Cl माइनस होता है, ये हम अच्छे से जानते हैं। दूसरी चीज़ की हमें यहाँ से उत्पाद के रूप में क्या प्राप्त होगा बेटा? तीन चीज़ प्राप्त होंगी और वो है hydrogen gas, chlorine gas and very important हमें यहाँ पर NaOH यानी कि बेटा क्या प्राप्त होगा? सो वो होगा हमें सोडियम हाइड्रोक्साइड। क्या प्राप्त होगा? सोडियम हाइड्रोक्साइड हमें यहाँ से मिलेगा। हमने देखा क्लोर अल्कली प्रक्रम के उत्पाद में हमें हाइड्रोजन गैस, क्लोरीन गैस और NaOH मिलेगा, जो कि हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। सो आपको समझ में आ गया होगा। क्या समझ में आया होगा कि जब NaCl की पानी, जब NaCl पानी से मिलेगा और अगर इसमें विद्युत का प्रवाह कराया जाएगा सो हमें ये तीन चीज़ें प्राप्त होंगी। सो भाई आज के लिए इतना ही। अब मुझे सारे के सारे बच्चे कमेंट करके बताएंगे कि 25 में से 25 नंबर किन बच्चों के आए हैं। जिनके भी भाई 23 से ऊपर नंबर आए होंगे या 23 तक भी बहुत अच्छे नंबर है, मतलब आपने पूरे चैप्टर को बहुत अच्छे से पढ़ लिया होगा। और जिनके इससे कम होंगे सो वो तो भाई थोड़ा सा पढ़ाई करो, 20 तक भी मैनेज होगा, लेकिन 20 से कम नंबर नहीं आने चाहिए। झूठ मत बोलना, ईमानदारी से बताना कि कितने मार्क्स आए हैं। इसी के साथ भाई अभी तक इतना मैम ने मेहनत करी, इतनी देर से मैम आपको पढ़ा रहे हैं, सो अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर देना, शेयर नहीं किया है तो शेयर कर देना और हमारे इस प्यारे से चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कर देना। साथ ही साथ Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp, ये हैं कुछ अदर प्लेटफॉर्म्स जहां आप मैग्नेट ब्रेन से जुड़ सकते हैं। और वाईटी पर तो आप हमारी क्लासेस ले ही सकते हैं, लाइव आकर भी ले सकते हैं और रिकॉर्डेड वीडियोस डेली आपको हमारी मिलती ही हैं। कैसे मिलेंगे? सो भैया रिकॉर्डेड वाले सेक्शन में जाकर रिकॉर्डेड वीडियो वाले, जो वीडियो वाला सेक्शन होता है वहां पर आप जाके हमारी क्लासेस देख सकते हो। और पुरानी क्लासेस चाहिए होंगे जैसे ये वाला चैप्टर, इसके पहले वाला चैप्टर, सो प्लेलिस्ट बनी है, वहां से आप उसे ज़रूर देखिएगा। ओके, इसी के साथ मैग्नेट ब्रेन से by India's number one hundred percent free online education platform. साथ ही साथ बेटा आप हमसे वेबसाइट के थ्रू भी जुड़ के हमारी क्लासेस ले सकते हैं, एप्लीकेशन पे भी क्लासेस ले सकते हैं। अब बात आती है कि मैम आपने जितना भी अभी हमें पढ़ाया है इसकी ई नोट्स और ई बुक की लिंक कहाँ मिलेगी? सो वो मिलेगी बेटा आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ये है हमारे हिंदी इंग्लिश मीडियम के कुछ टॉप कोर्सेज जैसे cbse board, Delhi board, bihar board, UP board, mp board, Rajasthan board, Vedic maths, crash course and very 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 important spoken, spoken English. So आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। कैसा लगा आज का ये सेशन कमेंट करके ज़रूर ज़रूर बताइएगा। Thank you class.